सबसे पहला प्रश्न हमारे पास है आज, निम्नलिखित में से कौन सी विधि यथार्थवाद के सिद्धांतों से सबसे घनिष्ठ यानी कि क्लोजली रूप से क्या है, संबंधित है? यथार्थवाद का मतलब रियलिज्म होता है। खोज विधि, ह्यूरिस्टिक विधि, करके सीखना, परियोजना या प्रोजेक्ट विधि, ठीक है, यानी कि डिस्कवरी मेथड या ह्यूरिस्टिक मेथड या लर्निंग बाय डूइंग और या फिर प्रोजेक्ट मेथड, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? देखिए आप यथार्थवाद जो है वो कहीं ना कहीं करके सीखना पे क्या करता है, भरोसा करता है, ठीक है। यही अगर इसकी जगह पे क्वेश्चन ऐसा ना हो कि ऐसा होता कि प्रयोजनवादी जो है उनके सिद्धांतों से सबसे ज्यादा क्लोजली रूप से कौन है, तब आपका प्रोजेक्ट विधि कहीं ना कहीं सही हो जाता, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन श्री अरविंद के मत की समुचित व्याख्या करता है? जीवन का उच्चतर स्तर तक विकास होता रहा है, ज्ञान अनंत है और समय कम है, जीवन का उद्देश्य होता है, मनुष्य एक दिव्य जीव है। तो देखिए अरविंदो जो थे, आप लोगों को पता भी होगा, इंटीग्रेटेड एजुकेशन या इंटीग्रल एजुकेशन के बारे में उन्होंने बात करी है, क्योंकि इन्होंने कहीं ना कहीं नेशनलिज्म और इंटरनेशनलिज्म दोनों के बारे में ही क्या करी है, बात करी है, ठीक है। तो इसके साथ साथ ये बात करते हैं कि जो जो जीवन है उसका विकास निरंतर होता रहता है, ठीक है, मतलब जीवन का उच्चतर स्तर तक विकास होता रहता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा हमारा, राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न, विविधापूर्ण पाठ्यचर्या से निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक लाभान्वित होगा? यानी कि अगर डाइवर्सिफाइड जो होगा आपका करिकुलम होगा तो किसे सबसे ज्यादा इसमें से फायदा होगा? जनजातीय लड़कियां, अनुसूचित जनजातियां, अनुसूचित जातियां या मलिन बस्तियों में रहने वाले लोग। तो इसका आंसर है आपका जनजाति लड़कियां, ठीक है। क्योंकि देखिए आप किसी एक पर्टिकुलर जाति की तरफ इसमें जा नहीं सकते थे और मलिन बस्तियों में रहने वाले लोग एज सच कोई कॉन्टेक्स्ट में बैठ नहीं रहा है, इसलिए जनजातीय लड़कियां ऑप्शन के अकॉर्डिंग सही है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न हमारे पास है, निम्नलिखित में से कौन से उपागम से मानव विकास सूचकांक यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो है में सुधार होने की संभावना है। देखिए क्योंकि शिक्षा हमारे उसमें एक टॉपिक डाला गया है तो शिक्षा से रिलेटेड बहुत सारे पहलुओं में उलझा के हमें क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए शिक्षा का व्यवसायीकरण, बी मूल्य परक यानी कि वैल्यू वैल्यूएबल शिक्षा या वैल्यू एडेड शिक्षा कह सकते हैं आप, तीसरा है स्वास्थ्य एवं सुस्थिति शिक्षा यानी कि हेल्थ एजुकेशन जो आपकी होती है, और चौथा है धर्मनिरपेक्ष यानी कि सेक्युलर एजुकेशन के बारे में, ठीक। तो ध्यान दीजिएगा, अगर खुद सोचिए आप, अगर शिक्षा में सुधार होगा, शिक्षा में किस चीज का सुधार होना चाहिए कि जो हमारा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है उसमें सुधार हो, ठीक है।
तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, देखिए शिक्षा का व्यवसायीकरण तो हो जाएगा, ठीक है, ये भी मूल्यपरक शिक्षा ये भी सही है। स्वास्थ्य एवं सुस्थिति शिक्षा या धर्मनिरपेक्ष, देखिए धर्मनिरपेक्ष शिक्षा तो क्योंकि शिक्षा जो है हम उसको कहीं ना कहीं धर्म से तो हमने उसे जोड़ा ही नहीं है, है ना, तो ये वाली तो बात ही चली गई। दूसरी बात क्या, देखिए अगर आपके स्वास्थ्य एवं सुस्थिति की आपको शिक्षा दी जाएगी तो इसके साथ साथ देखिए शिक्षा जो है, शिक्षा बनाई ही इस तरीके से जाती है कि वो मूल्यपरक हो। साथ ही साथ अब तो वोकेशनलाइजेशन का दौर इतना ज्यादा बढ़ गया है कि कक्षा छठी से ही क्या कर दिया गया है एनईपी के तहत, जो 2020 की आपकी है, कि छठी क्लास से ही आप क्या करिए वोकेशनलाइजेशन ऑफ एजुकेशन से रिलेटेड कुछ ना कुछ चीजें डालिए। और धर्मनिरपेक्ष शिक्षा तो होती ही होती है, तो स्वास्थ्य एवं सुस्थिति शिक्षा जो है ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया प्रसूत अनुबंधन पद्धति में किसी प्रबलन संकेत की उपस्थिति में अनुक्रिया कराया जाना सकारात्मक प्रबलन पर निर्भर करता है? ए पुरस्कार प्रशिक्षण, बी अकर्म प्रशिक्षण, सी विभेद प्रशिक्षण या फिर डी विभेदित अकर्म प्रशिक्षण। यानी कि यहाँ पे जो है आपको याद होगा जो आपकी देखिए आपने अलग अलग तरीके की थ्योरी पढ़ी है, थॉर्नडाइक की पढ़ी है, पेवलोव की पढ़ी है, स्किनर की पढ़ी है। क्रिया प्रसूत का मतलब है ऑपरेंट कंडीशनिंग से, जो आपकी ऑपरेंट कंडीशनिंग होती है उसमें जो रीइंफोर्समेंट हम करते हैं तो वो रीइंफोर्समेंट जो साइन है उस उसमें अगर आपको चाहिए कि आपका जो रीइंफोर्समेंट है वो पॉजिटिवली वर्क करे, वो किस पे निर्भर करेगा, ये आपको चार ऑप्शन दिए हैं, ठीक है। तो बताइए इसका आंसर पॉज करके। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, विभेद प्रशिक्षण, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न हमारे पास है, व्यक्तित्व के सर्वाधिक आवश्यक पहलू के रूप में सृजनात्मक आत्म की अवधारणा को किसने प्रस्तावित किया था? पर्सनैलिटी जो आपकी थी उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो आप कह सकते हैं एक तरीके से पहलू था, उसमें क्रिएटिविटी जो होनी चाहिए एक सोल की, आप किस तरीके से क्रिएटिव सोल हो सकती है, क्या हो सकता है, इसकी अवधारणा जो है किसने प्रस्तावित की है? ऑलपोर्ट, एडलर, फ्राइड या फिर जुंग, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका है एडलर, ठीक है। एडलर के द्वारा ये किया गया था, जो सृजनात्मक आत्म की अवधारणा थी दी गई थी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न हमारे पास है, किसी व्यक्ति द्वारा रक्षा युक्ति यानी कि डिफेंस मैकेनिज्म का उपयोग किया जाता है। ए व्यक्तिगत समस्याओं के समाधान के लिए, बी अप्रिय परिस्थितियों से बचने के लिए, सी समायोजन प्रक्रिया को बढ़ावा देने के लिए या फिर डी दूसरों के विरोध का सामना करने के लिए, ठीक है। तो डिफेंस मैकेनिज्म जो है वो किसने दी है? फ्राइड के द्वारा दी गई थी, जिन्होंने psycho analytical and psychosexual theory भी दी है, ठीक है। तो देखिए इसके अकॉर्डिंग अगर आप देखेंगे व्यक्तिगत समस्याओं के समाधान के लिए रक्षा युक्ति यूज की जाती है, हाँ कहीं ना कहीं सही है। अप्रिय परिस्थितियों से बचने के लिए ये इसके लिए भी की जाती है, समायोजन प्रक्रिया को बढ़ावा देने के लिए या फिर दूसरों के विरोध का सामना करने के लिए। देखिए याद रखिएगा कि इसके लिए भी की जाती है, इसके लिए भी की जाती है, इसके लिए भी की जाती है, है ना। लेकिन ऑप्शन तो आपको एक ही छांटना है, चूंकि ये तीनों इसके अंतर्गत आ ही रहे हैं, मतलब ध्यान से देखिएगा, ये जो है व्यक्तिगत समाधान के लिए भी है, अपनी परिस्थिति से बचने के लिए भी है और दूसरों के विरोध का सामना करने के लिए भी है। चूँकि सभी जितनी चीजें हैं ये एक ऑप्शन में आपके आ जाएँगी। समायोजन प्रक्रिया को बढ़ावा देने के लिए देखिए आप क्या करने की कोशिश करते हैं, कई बार आपसे क्वेश्चन गलत हो जाता है तो आप ब्लेम गेम खेलने की कोशिश करते हैं, आप चीजें दूसरे के ऊपर डाल लेते हैं कि इसकी वजह से मेरा गलत हो गया, ये ऐसा हो गया। ये डिफेंस मैकेनिज्म के अंतर्गत आता है। कई बार आप इगोइस्टिक हो जाते हैं, ये डिफेंस मैकेनिज्म के अंदर आता है। कई बार आपको बहुत गुस्सा आया था, आपने उस एनर्जी को चैनलाइज कर दिया, आप रनिंग के लिए चले गए, ये डिफेंस मैकेनिज्म के अंदर आता है। अलग अलग तरीके की प्रोसेसेस इसके अंतर्गत आती हैं। तो कहीं ना कहीं हम समायोजन तो कर रहे होते हैं, हम समायोजन की प्रक्रिया को बढ़ावा देने के लिए क्या करते हैं, ये सभी जो डिफेंस मैकेनिज्म है कहीं ना कहीं इसका प्रयोग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न हमारे पास है, आपका जो टॉपिक है एप्टीट्यूड, इससे रिलेटेड प्रश्न अभी नहीं हुए थे तो आज ही लाने की कोशिश की गई। एक छात्र यह जानना चाहता है कि क्या वह एक विशिष्ट रोजगार में अच्छा प्रदर्शन करेगा। इसका पूर्वानुमान लगाने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग किया जाएगा। एक बच्चा है, वो जानना चाहता है कि क्या मैं एक पर्टिकुलर अगर कोई उसका जो भी वोकेशन है उसमें अगर वो जाना जाएगा उसमें क्या अच्छा प्रदर्शन कर पाएगा। इसके लिए वो प्रीकंसीव नोशन या मतलब पूर्वानुमान कहीं ना कहीं लगा रहा है, ठीक है, प्रिडिक्टेबिलिटी देख रहा है कि किस उपकरण का उसमें से प्रयोग किया जा सकता है। अभिवृत्ति का यानी कि एटीट्यूड परीक्षण का, अभियोग्यता का यानी कि एप्टीट्यूड परीक्षण का, बुद्धि इंटेलिजेंस परीक्षण या फिर रुचि इंटरेस्ट का। तो ध्यान दीजिएगा, अगर आपको कहीं खुद सोचिए, आप, आप एग्जाम दे, दे रहे हैं अभी एलटी का, तो आप कहीं ना कहीं आप एक विशिष्ट रोजगार पाने के लिए ही तो जा रहे हैं, उसके लिए आप अच्छा प्रदर्शन करेंगे, ऑब्वियसली आप लोग दिन रात पढ़ रहे हैं, तो आप क्या करेंगे, आपका जो टेस्ट होगा वो कैसा होगा, आपका एप्टीट्यूड टेस्ट ही तो होगा ना वहां पे। तो याद रखिएगा, जब भी कोई व्यक्ति प्रदर्शन करने जा रहा है, जो भी उसने पढ़ा है या जो भी उसका एनालिसिस वो करना चाह रहा है किसी एक व्यवसायीकरण के तौर पे, तो आप लोगों को पता है बिना एग्जाम के तो ऐसा कुछ होने वाला है नहीं, या किसी भी तरीके का कुछ ना कुछ एग्जाम तो होगा, तो एप्टीट्यूड टेस्ट के अंतर्गत ये आएगा। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न हमारे पास है, साहित्य समीक्षा हेतु संसाधन के रूप में इंटरनेट के सकारात्मक पक्षों को दर्शाने वाले कथन की पहचान कीजिए। ठीक है, इंटरनेट जो है एज अ रिसोर्स हम यूज कर सकते हैं, ऐसा कौन सा आपका जो स्टेटमेंट है बता रहा है, इसके बारे में आपको डिस्क्राइब करना है। ठीक है, तो और वो भी साथ ही साथ पॉजिटिव जो पक्ष बता रहा है इसके। पहला है, वेबसाइटों पर उपलब्ध अनुसंधान की गुणवत्ता की समीक्षा विशेषज्ञों द्वारा नहीं की जाती है। ठीक हो गया। दूसरा है, वेबसाइट पर उपलब्ध साहित्य को उपयोगी तरीके से व्यवस्थित नहीं किया जा सकता है। तीसरा है, वेबसाइटों पर प्रकाशित अनुसंधान चोरी किए हुए हो सकते हैं। और चौथा है, वेबसाइटों पर प्रकाशित अनुसंधान एक प्रकार से निवर्तमान क्या है, सूचना है।
ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, आपको ना सकारात्मक पक्ष देखने हैं। देखिए, वेबसाइटों पर उपलब्ध अनुसंधान की गुणवत्ता की समीक्षा विशेषज्ञों द्वारा नहीं की जाती, तो ये तो नेगेटिव हो गया। अगला है, वेबसाइट पर उपलब्ध साहित्य को उपयोगी तरीके से व्यवस्थित नहीं किया जा सकता, भाई नहीं आ गया, ये भी नेगेटिव है, ये भी गलत है। अगला है, वेबसाइटों पर प्रकाशित अनुसंधान चोरी किए हुए हो सकते हैं, जबकि होते हैं हमें पता है, लेकिन हमें यहाँ पे नेगेटिव चीजें नहीं लेनी है, हमें पॉजिटिव चीजें लेनी है। वेबसाइटों पर प्रकाशित अनुसंधान एक प्रकार से क्या होता है, निवर्तमान सूचना है। ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न कहीं ना कहीं एजुकेशन से आपका है। भारत में सभी के लिए प्रारंभिक शिक्षा यानी कि एलिमेंट्री एजुकेशन जो आप कहते हैं का लक्ष्य प्राप्त करने में सबसे बड़ी बाधा है कौन सी? ठीक है, संसाधनों की कमी, अनुचित आयोजना, लोगों की मनोवृत्ति, जनसंख्या विस्फोट। पॉपुलेशन बहुत ज्यादा हो गई है, रिसोर्सेज कम हो गए हैं, लोगों की जो मनोवृत्ति है वो कम हो गई है, एप्टीट्यूड एटीट्यूड जो भी बोल लीजिए आप इसे, अनुचित आयोजना। ठीक है, तो देखिए प्रारंभिक शिक्षा का लक्ष्य प्राप्त करने में सबसे बड़ी बाधा जो है वो है कहीं ना कहीं लोगों की मनोवृत्ति। ठीक है, बहुत सारे लोग क्या है, चाहे वो जेंडर बायसनेस कर रहे हो या कुछ भी कर रहे हो, अभी भी धरातल स्तर पर अगर आप देखेंगे तो है, वो नहीं भेजना चाहते हैं बच्चों को स्कूल। ठीक है, मतलब आप सरकार इतनी ज्यादा फैसिलिटीज दे रही है, फिर कहीं हद तक तो ऐसा है कि कुछ लोगों को तक तो वो न्यूज ही नहीं पहुंच पाती है। अब वैसे बहुत कम इलाके से बच गए हैं, लेकिन फिर भी है स्टिल। ठीक है, तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न हमारे पास है, निम्नलिखित में से कौन सा देश उच्च शिक्षा के स्तर पर दूरस्थ शिक्षा यानी कि डिस्टेंस एजुकेशन जो आपकी होती है कि पाठ्यक्रम के क्षेत्र में अग्रणी है? मतलब कौन सा ऐसा देश है जो आगे है, आप करस्पॉन्डेंस एजुकेशन बोल लीजिए या दूरस्थ शिक्षा बोल लीजिए इसमें। भारत, ब्रिटेन, अमेरिका या फिर ऑस्ट्रेलिया। देखिए ये जो प्रश्न है ना, ये प्रश्न इतने बार पूछा जा चुका है अलग अलग मल्टीपल पेपर्स में। बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि कौन सी बुक है, कोई ये कोई बुक नहीं है। पहली बात, ये प्रीवियस ईयर के पेपर्स हैं अलग अलग जगह के, कलेक्ट करके उसमें से जो हमारे सिलेबस से रिलेटेड चीजें हैं वो आपको दी जा रही है। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा भारत, ब्रिटेन, अमेरिका या ऑस्ट्रेलिया में से, इसका राइट आंसर है आपका ब्रिटेन, बी। ठीक है, आप कह सकते हैं डिस्टेंस एजुकेशन के मामले में अग्रणी है ये देश। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे पास है, योगात्मक मूल्यांकन यानी कि समेटिव इवैल्यूएशन जो आपका होता है से तात्पर्य है दैनिक प्रश्नोत्तरियों का प्रयोग, गृहकार्य द्वारा अधिगम का अनुश्रवण, आवधिक परीक्षण या छात्रों का साप्ताहिक स्तर निर्धारण। तो देखिए आप लोगों को पता ही है समेटिव टेस्ट जो होता है ये सीसीई के अंतर्गत आपका आता है, असेसमेंट ऑफ लर्निंग के अंदर ये आता है, है ना, सीखने का आकलन जो होता है आपका। तो ये जो होता है ये सत्र के अंत में होता है, यानी कि एंड ऑफ द ईयर होता है, ठीक।
एग्ज़ाम जो आपके जनरली होते हैं। तो दैनिक प्रश्नोत्तरियों का प्रयोग ये इसमें नहीं होता। गृह कार्य द्वारा अधिगम का अनुश्रवण, होमवर्क के द्वारा कुछ प्रोसेसिंग ऐसा भी इसमें नहीं होता है। आवधिक परीक्षण यानी कि कुछ आवधिक आवधिक मतलब समझ रहे ना, कुछ टाइम पीरियड्स के अकॉर्डिंग होने वाले पेपर, या छात्रों का साप्ताहिक स्तर निर्धारण, तो ये भी इसके अंतर्गत नहीं होता। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर, क्योंकि इसके लिए कुछ फिक्स ड्यूरेशन है। ये साल छः छः महीने में, छः महीने में आपका हाफ़ ईयरली हुआ, छः महीने में आपका एनुअल एग्ज़ाम हुआ, इस तरीके से कंडक्ट किए जाते हैं। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा इंक्लूसिव एजुकेशन से है कि निम्नलिखित में से क्या समावेशी शिक्षा का तत्व नहीं है। ऑप्शन नंबर ए विविधता के प्रति सम्मान, बी शून्य अस्वीकृति, सी है सहयोग यानी कि कोलैबोरेशन, और डी है आपका विशेष वर्ग स्थापन। ठीक है, तो देखिए इसके अंतर्गत जो है आपका सभी चीजें आती हैं, ये तीनों चीजें जो ऊपर की आती है, इसके अंदर विशेष वर्ग स्थापन नहीं आता है। आपको ऐसे कैटेगराइज नहीं करना है, अलग से नहीं बिठाना है आपको बच्चों को, अलग थलग नहीं करना है, आपको सारे बच्चों को साथ में लेके चलना है। सभी बच्चों को जो करिकुलम है वो एक जैसा ही दिया जाएगा, लेकिन अगर हाँ विशेष रूप से अगर किसी बच्चे को जरूरत है तो उसे extra tuition, tuition in the sense of extra पढ़ाने के बाद एक्स्ट्रा टाइम आप उसे दे देंगे, इस तरीके से आप उसे कवर अप करेंगे। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न हमारे पास है मल्टीपल स्क्लेरोसिस जो है क्या होता है। अपकर्षक तंत्रिका मांसपेशी रोग है और यह संक्रामक नहीं है, यानी कि मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं मसल से रिलेटेड कोई ये बीमारी है और ये फैलती नहीं है। ठीक है, अगला है तंत्रिका मांसपेशी रोग है जिस जिसमें मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं, या इस तरीके का कोई रोग है जिसमें हमारी जो मसल्स हैं वो वीक हो जाती हैं। अगला है तांत्रिक, यानी कि तंत्रिका ही होना चाहिए था, तंत्रिका ट्यूब में खराबी जो स्पाइनल कॉर्ड के इर्द गिर्द इर्द गिर्द स्पाइनल कॉलम की भली भांति बंद नहीं होने के कारण उत्पन्न होती है। या अगला है सिर में गंभीर संघात के कारण मस्तिष्क में चोट जिसके परिणाम स्वरूप लंबे समय तक शारीरिक और संज्ञानात्मक अपंगता की स्थिति क्या होती है, उत्पन्न होती है। मतलब कहीं ना कहीं स्पाइनल कॉर्ड वगैरह का कोऑर्डिनेशन अगर सही नहीं बैठ पा रहा है उसकी वजह से हो रही है, या फिर सिर में चोट वगैरह लग गई है कुछ, इसकी वजह से ये हो रही है। ठीक है, तो इसका पहले इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि ये जो हमारा मल्टीपल स्क्लेरोसिस है आखिरकार ये होता क्या है। ये मल्टीपल स्क्लेरोसिस जो होती है एक तरीके की बीमारी होती है। इसमें क्या होता है बेसिकली जो आपका ब्रेन होता है और आपका जो, अगर मैं पूरा हिंदी में बताऊं उसके बारे में, आपका जो मस्तिष्क है और जो सुषुम्ना रज्जु होता है आपका, वो सोद के चारों ओर क्षतिग्रस्त हो जाता है। मतलब कहने का मतलब यह है आपके ब्रेन वगैरह, ब्रेन के आसपास के जो दायरे होते हैं उसके आसपास क्या हो जाती है, प्रॉब्लम हो जाती है। ठीक है, क्षतिग्रस्त तरीके का हो जाता है एक तरीके से चारों तरफ से उसके, जिसकी वजह से क्या होता है, इसके आसपास का जो कवरिंग एरिया होता है वो खराब हो जाता है, ठीक है, और उसमें घाव के निशान हो जाते हैं। और उसके साथ साथ क्या होता है कि आप एक तरीके से देख सकते हैं, बीमारी की जो शुरुआत होती है जनरली वो होती है युवा वयस्कों में, यानी कि आप लोग समझ सकते हैं यंग एज वाले लोगों को ही ज़्यादा होती है और ख़ासतौर पे महिलाओं में ही ज़्यादा आम होती है, ठीक है। ये कुछ हमने मतलब कहीं से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके देखा है, तो आई होप आप लोगों को समझ में चीज़ें आ रही होंगी। तो जनरली ये क्या होती है, इसके बारे में अगर मैं बात करूं, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये अपकर्षक तंत्रिका मांसपेशी रोग है और ये संक्रामक नहीं है, मतलब फैलता नहीं है, लेकिन ये जनरली होता क्या है, ये अगर कोऑर्डिनेशन दिमाग का सही नहीं बैठ पा रहा है या उसमें क्या हो रहा है, किसके साथ, मस्तिष्क और सुषुम्ना रज्जु जो आपकी होती है, ठीक है, उसके चारों ओर क्या हो जाती है चीजें क्षतिग्रस्त हो जाती हैं, परेशानी हो जाती है, उसके चारों ओर चीजें खराब हो गई, जिसकी वजह से क्या होता है, देखिए ब्रेन को कवर अप करने के लिए भी तो उसका एक आवरण होता है ना, वो भी नष्ट हो जाता है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न हमारे पास है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था शिक्षक शिक्षा के डाइट्स और केंद्रीय सरकार द्वारा प्रायोजित अन्य योजनाओं के कार्यकलाप और कार्यक्रमों के नियंत्रक, मार्गदर्शक और इसकी निगरानी करने वाला शीर्षस्थ निकाय है? ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद, बी राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद यानी कि एनसीईआरटी, तीसरा है यूजीसी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग और चौथा है आपका राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद यानी कि एससीईआरटी। कल की सीरीज में भी मैंने इससे मिलता जुलता एक क्वेश्चन आपको दिया था, ठीक है, इसी टाइप का सिमिलर ही क्वेश्चन था। तो कौन सी ऐसी संस्था है जो शिक्षक शिक्षा के लिए क्या करता है, डाइट्स और केंद्रीय सरकार द्वारा प्रायोजित अन्य योजनाओं के कार्यकलाप और कार्यक्रमों के नियंत्रण, मार्गदर्शन और इनकी निगरानी करने वाला शीर्षस्थ निकाय है, यानी कि मार्गदर्शन करता है, गाइडेंस भी करता है, कंट्रोल भी इसको करता है और निगरानी भी इसके साथ साथ इसे करता है। याद रखिएगा ऊपर हमने लेकिन यहाँ पे नया एक जो वर्ड ऐड हुआ है वो है डाइट्स। जहां पे डाइट्स की बात आ जाएगी यानी कि डिस्ट्रिक्ट, आपको पता है डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड चीज है, तो ऑब्वियस सी बात है डाइट्स वगैरह जो होते हैं हर जगह की क्या करती है, स्टेट की एससीईआरटी जो होती है जनरली वो क्या करती है, नियंत्रण भी करती है, मार्गदर्शन भी करती है वहां के शिक्षकों का, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट वाइज जो शिक्षक है उनको वहां पे क्या करा जाता है, बुलाया जाता है, ठीक है, प्रशिक्षण के लिए टाइम टाइम पे आपको पता ही है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, एससीईआरटी इसका आंसर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से प्रसंग शिक्षक शिक्षा के क्षेत्र में क्रियात्मक अनुसंधान के लिए के क्षेत्र के लिए उपयुक्त हो सकते हैं, यानी कि टीचर एजुकेशन के क्षेत्र में एक्शन रिसर्च के लिए यूजफुल क्या हो सकते हैं इनमें से, ठीक है। छात्राध्यापक के शिक्षक कौशलों में सुधार लाना, यानी कि शिक्षण कौशल जो उनके हैं, टीचिंग स्किल्स जो है उसमें सुधार लाना। अगला है प्रवेश के लिए उपयुक्त मानदंड की पहचान करना, स्टैंडर्ड नॉर्म्स क्या होते हैं प्रवेश के लिए, उसके बारे में उस वाल, उसकी पहचान करना सॉरी अगला है प्रशिक्षकों के शिक्षण व्यवहार में सुधार। आप लोग देखते हैं टीचिंग ट्रेनिंग जो होते हैं, उनके जो किस तरीके से उनको प्रशिक्षण करना है, उसमें सुधार करना। शिक्षण, प्रशिक्षण जो होता है, उस कला को किस तरीके से सुधार सकते हैं। अगला है शिक्षक शिक्षा पाठ्यक्रम की समीक्षा करना। अगला है प्रशिक्षुओं तथा शिक्षक दोनों की व्यवसायिक अभिक्षमता में वृद्धि करना, यानी कि जो टीचिंग ट्रेनिंग है और जो टीचर है दोनों की जो आप कह सकते हैं एक तरीके से वोकेशनल जो उनकी अभिक्षमता है उसको बढ़ावा देना। अगला है विशेष विद्यालयों के लिए शिक्षक तैयार करना, यानी कि आपको जो स्पेशल बच्चे होते हैं उनके लिए क्या करना है, आपको एक तरीके से शिक्षक तैयार करने हैं, ठीक है। तो इनमें से क्या सही होगा? तो देखिए छात्राध्यापक के शिक्षक कौशलों में सुधार लाना ये तो कहीं ना कहीं सही है। प्रवेश के लिए उपयुक्त मानदंड की पहचान करना ये क्रियात्मक अनुसंधान से रिलेटेड तो नहीं है। प्रशिक्षकों के शिक्षण व्यवहार में सुधार, हाँ ये कहीं हद तक सही है। और शिक्षक शिक्षा पाठ्यक्रम की समीक्षा करना, देखिए समीक्षा करना तो इसके अंतर्गत नहीं आता है। प्रशिक्षकों तथा शिक्षक दोनों की व्यावसायिक क्षमता में वृद्धि करना, हाँ ये कहीं ना कहीं सही है, ठीक है। और विशेष विद्यालयों के लिए शिक्षक तैयार करना ऐसा तो कुछ ऐसा सच नहीं है। तो हमारा आंसर हो जाएगा first, third and fifth, option number A हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे पास है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में बधिर बालकों में सुनने वाले बालकों की तुलना में सापेक्षिक हीन भाव दर्शाने की प्रवृत्ति होती है? ठीक है, ये भी फिजिकल डिसेबिलिटी जो है, इंक्लूसिव एजुकेशन, ये सारी चीजें इसके अंतर्गत से उठाया है क्वेश्चन। तो बताइए, पॉज कीजिए वीडियो और आंसर बताने की कोशिश कीजिए कि क्या लगता है आपको किस क्षेत्र में बधिर बालकों में सुनने वालों की अपेक्षा क्या होती है। थोड़ा सा हीन भावना आ जाती है, थोड़ा सा इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आ जाता है अंदर से कि मैं सुन नहीं सकता और, और बच्चे तो सब सुन सकते हैं, इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके तो सामाजिक भावनात्मक विकास, भाषा विकास, व्यक्तित्व और सामाजिक विकास या शैक्षणिक प्रगति, ठीक है। तो ये भाषा विकास के आसपास चीज आती है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न हमारे पास है, प्रतिभाशाली बालक में निम्नलिखित में से किन क्षेत्रों में सामान्य बालक से आगे निकलने की प्रवृत्ति होगी? ए, शारीरिक स्वास्थ्य और सुस्थित जीवन, बी, सामाजिक परिपक्वता और संतुलन, सी, शैक्षणिक उपलब्धि और डी है अभिरुचि की व्यापकता और सामान्य बहुविज्ञता। अगला प्रश्न है, प्रतिभाशाली बालक में निम्नलिखित में से किन क्षेत्रों में सामान्य बालक से आगे निकलने की प्रवृत्ति होगी? ए, शारीरिक स्वास्थ्य और सुस्थित जीवन, बी, सामाजिक परिपक्वता और संतुलन, सी, शैक्षणिक उपलब्धि या फिर डी, अभिरुचि की व्यापकता और सामान्य बहुविज्ञता। तो देखिए, अगर हम बात करें प्रतिभाशाली बालक है तो कहीं ना कहीं देखिए जरूरी नहीं है कि प्रतिभाशाली बालक है तो उसका शारीरिक स्वास्थ्य और सुस्थित जीवन ही होगा, कभी उसको भी परेशानियां हो सकती हैं।
सामाजिक परिपक्वता और संतुलन सही है, लेकिन हर दायरे में वो ऐसा कर जाए, ये भी ज़रूरी नहीं है, ठीक है, सामान्य बालक की तुलना में। फिर अगला है शैक्षणिक उपलब्धि। हाँ ये हम कह सकते हैं कहीं ना कहीं शैक्षणिक उपलब्धि में वो आगे निकल सकता है। अगला है अभिरुचि की व्यापकता और सामान्य बहुविज्ञता, ठीक है, तो ये भी ज़रूरी नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, शैक्षणिक उपलब्धि। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। सतत वृहद मूल्यांकन में निम्नलिखित में से किस युक्ति से मूल्यांकन का व्यापक स्वरूप सुनिश्चित करने में सहायता मिलेगी? यानी कि आप लोग समझते हैं सीसीई जो आपका है, उसमें आपके मूल्यांकन अगर देखें तो व्यापक स्वरूप सुनिश्चित करने में किस चीज से सहायता मिलेगी? ए, कार्य निष्पादन के संज्ञानात्मक क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करना। बी, संज्ञानात्मक और गैर संज्ञानात्मक क्षेत्रों के लिए बहुत से मूल्यांकन परक साधनों को शामिल करना। सी, सह संज्ञानात्मक क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करना। या फिर डी है परीक्षण की तैयारी में अधिसंख्य विशेषज्ञता का समावेश करना। तो देखिए, अगर आप बात करें कॉन्टिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन जो आपका होता है सीसीई, इसके अंतर्गत कार्य निष्पादन के संज्ञानात्मक क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करना केवल, ये तो बिल्कुल सही नहीं है, ठीक है। संज्ञानात्मक और गैर संज्ञानात्मक क्षेत्रों के लिए बहुत से मूल्यांकन परक साधनों को शामिल करना हो सकता है। अगला है सह संज्ञानात्मक क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करना। देखिए, खाली सह संज्ञानात्मक नहीं, संज्ञानात्मक और सह संज्ञानात्मक बोलता तो दोनों चीजें ठीक हो जाती। अगला है परीक्षा की तैयारी में अधिसंख्य विशेषज्ञता का समावेश करना, तो ये भी खाली आपको तैयारी के वक्त ही समावेश नहीं करना है। तो संज्ञानात्मक और गैर संज्ञानात्मक क्षेत्रों के लिए बहुत से मूल्यांकन परक साधनों को आपको क्या करना चाहिए, शामिल करना चाहिए, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न हमारे पास है, कोई बालक विद्यालय में प्रार्थना के दौरान मूर्छित हो गया, विद्यालय के प्रधानाचार्य के रूप में आप क्या करेंगे? ऑप्शन नंबर ए, किसी शिक्षक को प्रार्थना कराने के लिए कहेंगे और बालक को चिकित्सक के पास ले जाएँगे। बी, किसी शिक्षक को बालक की देखरेख करने के लिए कहेंगे और प्रार्थना जारी रखेंगे। सी, किसी शिक्षक को बालक बालिका को उसके घर ले जाने के लिए कहेंगे और प्रार्थना कराते रहेंगे। या फिर डी, किसी शिक्षक से प्रार्थना जारी रखने के लिए कहेंगे, बालक का प्राथमिक उपचार किए जाने का पर्यवेक्षण करेंगे और प्रार्थना में पुनः प्रतिभाग करेंगे। पॉज कीजिए और आंसर देने की कोशिश कीजिए। तो देखिए, एज अ आप समझ ही सकते हैं प्रधानाचार्य यानी कि प्रिंसिपल के रूप में आप एक लीडर भी हैं, आप एक काउंसलर भी हैं, आप जो है कहीं ना कहीं आपके ऊपर सारा कार्यभार है। तो आप क्या करेंगे, किसी शिक्षक से प्रार्थना जारी करने के लिए कहेंगे और बालक का प्राथमिक उपचार किए जाने का पर्यवेक्षण करेंगे और प्रार्थना में पुनः प्रतिभाग करेंगे। देखेंगे कि अभी क्या हो सकता है, कि किन चीज़ों से बच्चे को क्या प्रॉब्लम है, जनरल तरीके से क्या सॉल्यूशन इसका निकल सकता है, वो निकालने की कोशिश करेंगे। फिर दोबारा से जब चीज़ें काम डाउन हो जाएंगी, आप दोबारा से शामिल हो जाएंगे, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे।
निम्नलिखित में से किस देश में शिक्षा प्रणाली की कल्पना राज्य और केंद्र सरकार के बीच भागीदारी के रूप में की गई है? ठीक है तो ऑप्शन है रूस, ग्रेट ब्रिटेन, यूएसए या भारत। मतलब जो एजुकेशन सिस्टम है, उसकी जो कल्पना है, राज्य और केंद्र सरकार की भागीदारी के रूप में है। तो चूँकि आप लोग सभी समझदार लोग हैं और आप लोग देखते ही हैं कि भारत में जितनी भी मोस्टली स्कीम्स आती हैं, सभी में क्या है, सेंट्रल की और स्टेट की कुछ कुछ भागीदारी है। जैसे कि एसएसए के तहत आपने देखा अलग अलग नवी योजना के अनुसार अलग है, फिर नाइन्थ प्लान के अनुसार अलग है अलग अलग प्लान के अनुसार अलग है। नॉर्थ ईस्टर्न प्लेसेस में आपको पता है नब्बे रेशियो दस, यानी कि नब्बे सेंट्रल गवर्नमेंट देती है, दस स्टेट गवर्नमेंट देती है, और और अन्य राज्यों में अलग अलग चीज़ों के लिए है ये। किसी में साठ चालीस है, किसी में पचपन पैंतालीस है। तो इस तरीके से क्या है रेशियो में बांटा गया है। तो ये हमारा देश भारत, ठीक है, जिसमें ऐसा है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, प्रश्नावली की तुलना में साक्षात्कार एक शोध उपकरण के रूप में क्यों अधिक उपयोगी है? यानी कि क्वेश्चनेयर के कंपेयर में अगर आप इंटरव्यू को देखें तो वो एक तरीके से एज अ रिसर्च टूल के रूप में आप क्यों उसको यूजफुल मान सकते हैं। ए, व्यक्तिगत और संवेदनशील सूचना प्राप्त करने की इसकी क्षमता यानी कि सेंसिटिव जो एक तरीके से आप कह सकते हैं इंफॉर्मेशन है या इंडिविजुअल इंफॉर्मेशन है, वो इससे पता चल जाती है। बी है इसके त्रुटि के स्रोत, क्योंकि इसके जो एरर होते हैं, उसके जो सोर्सेज होते हैं, आप कहीं ना कहीं पता लगा सकते हैं उसका। सी है इसकी कम विश्वसनीयता और डी है साक्षात साक्षात्कारकर्ता के प्रशिक्षण की आवश्यकता। I hope ये आपको क्लियर है ही, इतना तो आपको समझ में आता ही ठीक है। तो क्या इनमें से प्रश्नावली की तुलना में साक्षात्कार आप एक शोध के रूप में, उपकरण के रूप में क्या करेंगे, यूज करेंगे, क्या लगता है आपको इसमें से होगा? क्योंकि देखिए आप अगर किसी का इंटरव्यू ले रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं उसको इंडिविजुअल तौर पे, व्यक्तिगत तौर पे और संवेदनशील सूचना भी उससे कहीं ना कहीं क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए कहीं ना कहीं इंटरव्यू जो है वो क्वेश्चन या क्वेश्चन आंसर की तुलना में क्या है, ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। आई होप आपको चीज़ें समझ में आई हो। तो कैसी लगी आज की क्लास, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब आप कर सकते हैं हमारे चैनल को।